ऑस्ट्रेलिया में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सीरीज के पहले वनडे इंटरनेशनल मैच के दौरान मैदान पर अडानी के प्रोजेक्ट का विरोध हो रहा है। आपको बता दें कि दो लोगों ने मैदान में प्ले कार्ड को लहराना शुरू कर दिया, जिस पर अडानी के कोयले की खदान के प्रोजेक्ट का विरोध जताने वाली पंक्तियां लिखी हुई थी। विरोध जताते हुए लिखा गया था कि कोयला खदान प्रोजेक्ट शुरू होने से पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, इससे पर्यावरण दूषित होगा। मैच में इस विरोध से काफी देर तक अफरा तफरी भी मची रही। बता दें कि अडानी के प्रोजेक्ट को लेकर ऑस्ट्रेलिया में काफी समय से विरोध चल रहा है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सिडनी में खेले जा रहे सीरीज के पहले वनडे इंटरनेशनल मैच के दौरान भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर सीरीज के पहले वनडे के दौरान कुछ लोग मैदान पर प्ले कार्ड लेकर उतर गए, जिस पर लिखा हुआ था, अडानी के खिलाफ एक्शन लें। मैदान पर मौजूद सुरक्षा गार्ड इन लोगों को बाहर ले गए। हालांकि मैदान पर दर्शकों का आकर खेल रोकना कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बार विरोधकर्ता के हाथों में प्ले कार्ड था, जिस पर अडानी का विरोध जाहिर किया गया था। हालांकि इसके साथ ही सुरक्षा में चूक को लेकर भी सवाल उठने लाजमी है। कोविड 19 और बायो बबल सिक्योरिटी के दौरान दर्शकों का यूं मैदान पर आना और खिलाड़ियों व अंपायर्स के इतने करीब पहुंच जाना वाकई बड़ी सुरक्षा चूक है। विरोधकर्ताओं की टी शर्ट के सामने स्टॉप अडानी जैसे अन्य स्लोगन रूपी पंक्तियां लिखी हुई थी। यहां आपको यह भी बता दें कि इस साल सितंबर में भी अडानी की कोयला खदान ने पर्यावरण कार्यकर्ताओं के खिलाफ अदालती जंग जीती थी। ग्रुप ने बताया था कि उसने क्वींसलैंड प्रांत में 1500 लोगों को नौकरी मुहैया करवाने का ऑफर दिया है। बताते चले कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में आयोजित पहले वनडे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और आरोन फिंच ने टीम को अब तक बेहतरीन शुरुआत दी और ऑस्ट्रेलिया ने बिना कोई विकेट गंवाए 100 से ज्यादा रन बना लिए। सिडनी में खेले जा रहे इस मैच में दर्शकों की फिर से मैदान पर एंट्री हुई है। हालांकि उनकी संख्या को सीमित ही थी। इसी बीच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे मैच में दो प्रदर्शनकारी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का बोर्ड हाथ में लिए मैदान में घुस आए। दरअसल ये घटना ऑस्ट्रेलिया पारी के छठे ओवर के दौरान हुई, जब दो प्रदर्शनकारी एसबीआई का बोर्ड लेकर मैदान में घुस गए।
उनके इस बोर्ड पर लिखा था, नो एसबीआई लोन, और वह अडानी ग्रुप का विरोध करते दिखाई दे रहे थे। उनमें से एक प्रदर्शनकारी की टी शर्ट पर आगे लिखा था, अडानी को रोको, जबकि टी शर्ट के पीछे की तरफ लिखा था, कोयला बंद करो, अडानी को रोको, एक्शन लो। सुरक्षाकर्मियों ने इन दोनों को काफी मशक्कत के बाद मैदान से बाहर निकाला। बता दें कि इस साल सितंबर में ऑस्ट्रेलिया की कुख्यात अडानी कोयला माइन ने एनवायरमेंट एक्टिविस्ट के खिलाफ जीत दर्ज की थी। वहीं प्रदर्शनकारियों के इस तरह मैदान पर आसानी के साथ घुस जाने के बाद खिलाड़ियों की सुरक्षा को लेकर भी बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। Samachar Express की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.